हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम शुमाइल है, आप लोग देख रहे हैं वाई टेक न्यूज़। स्टार्ट करता हूँ वीडियो। आज मैं करूँगा कंप्लीट रिव्यू हमारे Google Pixel 3 का कंप्लीट कैमरा रिव्यू। देखेंगे कि इसका कैमरा कैसा है और जो इसका कैमरा इतना फेमस है वाकई ही दो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में ये कुछ कमाल दिखा पाता है कि नहीं दिखा पाता। बात करूँ इसके प्राइस की तो पाकिस्तानी मार्केट में आपको ये अराउंड कुछ 18 से उन्नीस हज़ार रुपये में Google Pixel 3 मिल जाता है और Google Pixel 3 XL कुछ पच्चीस हज़ार रुपये तक में मिल जाता है। अब ये फ़ोन जो है कुछ आपको जो है ना P T A patch approve वगैरह हो जाते हैं तो आपको P T A approve kind of मिल जाते हैं, मतलब सिम वगैरह चल जाती है। तो हम देखेंगे कि भाई यहाँ पर जो कैमरा है वो हमें कैसा मिलता है। बैक पे आपको सिर्फ एक कैमरा मिलता है और काइंड ऑफ अगर आजकल देखें तो भाई बैक पे तीन तीन चार चार कैमरों की रेस लगी हुई है, पाँच पाँच कैमरे भी आए थे। तो उस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर बंदा बोलता है यार सिर्फ एक कैमरा, लेकिन भाई ये गूगल कैमरा है और आपको मैं जब रिव्यू स्टार्ट होगा तो आप खुद पहचान जाओगे भाई ये एक कैमरा क्या कर सकता है। और फ्रंट पे आपको डुअल कैमरा मिलता है, एट एट मेगा पिक्सल के दो कैमरे हैं। तो लेट्स सी देखते हैं कि भाई यहाँ पर जो कैमरा है वो कैसा निकल के आता है और क्या 2022 में ये फ़ोन कुछ कमाल दिखा पाता है नहीं पाता। बात करूँ कैमरा एप्लीकेशन की तो कैमरा एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। नीचे की तरफ आपको जो मोड्स मिल जाते हैं जैसे कि है पोर्ट्रेट है, नाइट साइड है, इसका मेन कैमरे का ऑप्शन है, वीडियो का ऑप्शन है और यहाँ पर आपको मोड्स में जो है वो फोटोशॉप और पैनोरमा और प्ले, हाँ, प्ले ग्राउंड का ऑप्शन मिल जाता है। बात करूँ स्लो मोशन, स्लो मोशन यहाँ पर आपको वीडियो में जाके ना इस तरफ स्लो मोशन मिलता है, आप स्लो मोशन को स्वैप भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो है स्वैप का ऑप्शन मिल जाता है और आपको जो इसके अलावा टाइम लैप्स का ऑप्शन इस तरफ मिल जाता है। उसके अलावा आप अगर यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन भी है ऊपर की तरफ तो सेटिंग्स में भी जाकर आप कर सकते हो। जैसे कि जैसे सेटिंग करोगे तो यहाँ पर आपको फोर के और फुल एच डी का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। इसका कैमरा में भी यहाँ पर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है। मोर सेटिंग में आपको और सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है जो कि आप जो है आपको जो है इसके अलावा जो है जितनी भी कैमरा सेटिंग्स है उसमें आ जाती हैं। जैसे कि वीडियो स्टडी मोड भी यहाँ पर जो है ना मेंशन है कि आप स्टडी मोड ऑन करना चाहते हैं नहीं करना चाहते। खैर अब चलते हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं कि भाई ये फ़ोन कैसा है कैमरा में। तो दोस्तों ये बन, वीडियो बन रही है full H D thirty frame per second पे। अब यहाँ पर स्टडी मोड को ऑन किया हुआ है मैंने, इसके मेन कैमरा से वीडियो बना रहा हूँ। डे लाइट कंडीशन देख सकते हैं कि वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बन रही है, जो डिटेल है वो काफ़ी ज़्यादा है, फ्रेम्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे से वर्क कर रहे हैं और ओवरऑल जो कलर्स हैं वो भी अच्छे हैं। <clears throat> अब यहाँ पर इसके स्काई के कलर देख सकते हैं और जो प्लांट है उनके कलर भी बिल्कुल नेचुरल कलर प्रोवाइड कर रहा है। और यहाँ पर हम जूम करके देखते हैं तो जूम यहाँ पर आपको कुछ फाइव एक्स तक का जूम मिल रहा है। तो ओवरऑल यहाँ पर जो डिटेलिंग है वो काफ़ी ज़्यादा है भाई और one of the best camera इसलिए कहा जाता है इसको कि यहाँ पर जो कलर्स हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। गूगल के जो कैमरे होते हैं वो हमेशा से ही बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तो यहाँ पर भी जो एक्सपोजर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन कर रहा है और जिस प्राइस में भाई ये इस टाइम पे अवेलेबल है ना, बहुत ही ज़्यादा जो है ना अमेजिंग वीडियो प्रोवाइड कर रहा है। अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट साइड पे। तो दोस्तों, ये वीडियो बन रही है 4K पे। अब 4K भी जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा स्टडी बन रही है। ओवरऑल कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और यहाँ पर हम थोड़ा जूम करके देखते हैं। तो 4K पे यहाँ पर आपको 5x तक का जूम मिल जाता है और ओवरऑल जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बन रही है। एक्सपोजर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन कर रहा है। कलर्स डायनेमिक रेंज भी यहाँ पर मुझे अच्छी लग रही है। देख सकते हैं कि अगेन द सनलाइट भी वीडियो जो अच्छी बन रही है। एक्सपोजर देखने काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन कर रहा है यहाँ पर। तो ओवरऑल यहाँ पर जो वीडियो है वो 4K में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बन रही है। अब गूगल जो है वो अपने कैमरों की वजह से जाना जाता है, तो यहाँ पर जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बन रही है। हम थोड़ा सा उसको जो है हाँ फ्लावर वगैरह देखते हैं, फ्लावर पर जूम किया, हाँ, यहाँ पर फोकस करके देखते हैं। Let's see, यहाँ पर फ्लावर है। कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे ले रहा है, देख सकते हैं आप कि काफ़ी ज़्यादा जो है ना डिटेल जो है प्रोवाइड कर रहा है। तो अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। तो दोस्तों, ये वीडियो बन रही है इसके फ्रंट कैमरा से full H D thirty frame per second पे। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि कलर्स वगैरह बिल्कुल ठीक है। अगेंस्ट द सनलाइट वीडियो बन रही है। अब सन जो है बिल्कुल सामने, सूरज जो है मेरे बिल्कुल मुंह पर है। अब देख सकते हैं कलर्स वगैरह ठीक हैं। और यहाँ पर दो सेल्फी कैमरा मिलते हैं आपको, एक अल्ट्रा वाइड एंगल है और एक जो है मैं इससे अभी बना रहा हूँ फिलहाल मेन कैमरा से, इसके अल्ट्रा वाइड कैमरा से बनाएंगे। अब जैसे कलर्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेल काफ़ी ज़्यादा अच्छी है भाई। आठ मेगा पिक्सल लग नहीं रहा है, ऐसा लग रहा है कुछ बीस से पच्चीस मेगा पिक्सल है। खैर कलर्स भी अच्छे हैं, एक्सपोजर भी अच्छा मेंटेन कर रहा है। और बैक पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डिटेल भी काफ़ी ज़्यादा है, मतलब ये है कि जो डायनामिक रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रही है। अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। तो दोस्तों, ये वीडियो बन रही है इसके फ्रंट कैमरा के वाइड एंगल कैमरा से। अब यहाँ पर वाइड एंगल कैमरा आपको आठ मेगा पिक्सल का मिलता है। कलर्स अगेन काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और वही आपको डिटेलिंग मिल रही है जैसे कि हमें मेन कैमरा से मिल रही थी इसके आठ मेगा पिक्सल के जो मेन सेंसर था। तो ओवरऑल यहाँ पर भी जो एक्सपोजर है ठीक है। आप देख सकते हैं कि डायनामिक रेंज स्काई कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगेंस्ट द सनलाइट एक्सपोजर भी अच्छा मेंटेन कर रहा है। बैक लाइट एच भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है। हाँ, मेरी हालत थोड़ी अजीब सी हो रही है क्योंकि सर्दियाँ आपको पता है और सुबह सुबह का टाइम है। खैर अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। सो दोस्तों, ये वीडियो बन रही है full H D thirty frame per second पे इसके मेन कैमरे से। अब यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लो लाइट है लेकिन अच्छी लाइटिंग गेन कर रहा है और स्टडी मोड को मैंने ऑन किया हुआ है। आप देख सकते हैं कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग भी अच्छी है और फोकस काफ़ी ज़्यादा जल्दी कर रहा है। एक्सपोजर के मुझे यहाँ पर इशू नहीं लग रहा। चल के देखते हैं थोड़ा, तब देख सकते हैं कि जो स्टडी मोड है वो कैसा काम कर रहा है। ओवरऑल देख सकते हैं कि यहाँ पर बिल्ली भी आ गई है। आप देख सकते हैं कि कैट को जैसे फोकस कर रहे हैं हम अभी। तो यहाँ पर जो लाइटनिंग है वो अच्छी ले लेता है ये वीडियो में भी और ओवरऑल जो वीडियो है वो अच्छी बना रहा है। अब देखते हैं चांद भी यहाँ पर जो है ना आपको दिख रहा होगा।
अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। सो दोस्तों ये वीडियो बन रही है फोर के पे। अब यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर भी जो कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग बहुत ज़्यादा अच्छे देख सकते हैं। ये कैट को जो हमने फोकस किया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और वीडियो काफ़ी ज़्यादा डिटेल है। अब वहाँ पर मस्जिद दिख रही है, मस्जिद को मैं जूम करता हूँ, देख सकते हैं कि कुछ फाइव एक्स तक जूम आपको मिलता है और जो जूम करने का कुछ इस तरह का रिजल्ट प्रोवाइड करता है। चांद भी आप देख रहे होंगे, थोड़ा चल के देखते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कलर्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, लाइटिंग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी से ले रहा है। फोर के वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है मुझे, इसकी वीडियो जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे बना रहा है और एक्सपोजर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से जो है ना यहाँ पर हाँ मेंटेन कर रहा है। और मैं यहाँ पर स्टडी मोड को ऑन किया, देख सकते हैं कैसा काम कर रहा है स्टडी मोड। और यहाँ पर अब चलते हैं हम वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। सो दोस्तों ये पहली पिक्चर है, इसके मेन कैमरा से ली गई पिक्चर है, डे लाइट कंडीशन। आप देख सकते हैं कि पिक्चर काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, ये जो डायनेमिक रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, कलर्स काफ़ी अच्छे से बैलेंस कर रहा है, हत्ता कि जो आपके शेडोज़ हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से दिखा रहा है। और यहाँ पर जो सनलाइट आ रही है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से फोकस कर रहा है। बात करूँ दूसरी पिक्चर की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कलर्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग भी अच्छी है, बैक एंड पे जो आसमान है वो भी ठीक दिख रहा है और जो आपके ट्रीज़ वगैरह हैं वो भी आपको बिल्कुल सही से दिख रहे हैं। ओवरऑल जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है यहाँ भी। अब कुछ क्लोजअप पिक्चर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो पहली क्लोजअप पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ऐसा लग रहा है भाई किसी बड़े फोटोग्राफर ने पिक्चर ली है, लेकिन सच बताऊँ तो मैंने ये जस्ट वन क्लिक पे पिक्चर ली है, मुझे री अटैम्प्ट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। बहुत ही ज़्यादा कमाल की पिक्चर है। जो लीव्स के कलर हैं भाई लव इट, और जो फ्लावर आया है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अब बात करूँ दूसरी पिक्चर की तो यहाँ पर जब देखते हैं कि दोनों फ्लावर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, हत्ता कि जो लीव्स हैं, लीव्स पे जहाँ पर देख सकते हैं एक जगह पे ना लीव पे थोड़ी सी लाइट पड़ रही है सूरज की, उसको भी इसने काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन किया। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग कैमरा है और जो पिक्चर आई है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। बात करूँगा एक और पिक्चर की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। जो जो सनलाइट पड़ रही है ऊपर से उसको भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से फोकस कर रहा है। पीछे से फ्लैट्स भी हमें नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा जो फ्लावर हैं उस पर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से फोकस है। लीव्स के कलर्स भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। बात करूँ एक और पिक्चर की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी जो रोजेज़ हैं, जो फ्लावर हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे नज़र आ रहे हैं। बैक बैकग्राउंड पे जो आसमान है वो भी ठीक से आ रहा है। और इसके अलावा जो लीव्स के कलर हैं उनको भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से कैटेगराइज किया, मतलब जो कलर जो है लीव्स के थोड़ा सा अलग है उनको थोड़ा ज़्यादा थोड़ा सा अलग दिखा, मतलब बिल्कुल नेचुरल दिखा है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अब बात करूँ एक और पिक्चर की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी जो फ्लावर हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, कलर्स भी यहाँ पर अच्छे हैं, डिटेलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है भाई, one of the best detailing मुझे लगी। और ओवरऑल कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन करता है, डायनेमिक रेंज को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से जो है ना बैलेंस कर रहा है। अब यहीं पर यही इसी पिक्चर को मैंने बोके मोड पे लिया तो भाई बोके मोड तो बहुत ही आला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बैकग्राउंड ब्लर प्रोवाइड किया है, बहुत ही ज़्यादा तबाही किया है। सीरियसली यार, इतना अच्छा बोके मोड और इतने कम प्राइस में seriously one of the best portrait मैं कहूँगा इसका जो बोके मोड है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर जो पोर्ट्रेट मोड एक और लेने की कोशिश की थी। अब यहाँ पर इसने कुछ आई थिंक पाँच फ्लावर को फोकस किया और जिनको फोकस किया वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे फोकस हैं। जो ब्लर किया ब्लर भी काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव है। तो यहाँ पर आप जो बैकग्राउंड बोके है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बना सकते हो। बात करूँ एक और पिक्चर की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पिक्चर भी जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, ये कलर्स भी अच्छे हैं, डिटेलिंग अच्छी है, ओवरऑल नेचुरल कलर लेता है, कलर्स को ज़्यादा बूस्टअप नहीं करता और कलर्स जो हैं मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। हाँ, जहाँ पर थोड़े डल कलर होते हैं वहाँ पर कलर्स जो हैं वो खुद से ये बूस्टअप करता है, जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब बात करूँ इसी पिक्चर को मैंने फाइव एक्स जूम किया, अब यहाँ पर टेन एक्स जूम नहीं मिलता आपको समहाउ, यहाँ पर सिर्फ फाइव एक्स जूम है। तो फाइव एक्स जूम करने के बाद देख सकते हैं कि डिटेलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, कलर्स भी अच्छे हैं, ओवरऑल जो कैमरा है उसकी डिटेल काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, कलर्स और डायनामिक रेंज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन कर लेता है। हम बात करूँ अगर एक और पिक्चर की तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अगेंस्ट द सनलाइट पिक्चर है। अब ज़्यादातर फ़ोन्स इस टाइम पे आके ये जो पिक्चर है वो बिल्कुल डार्क कर देते हैं, जो कि देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। लेकिन यहाँ पर जो एच डी आर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से काम कर रहा है और जो सन है उसके साथ इसने जो पिक्चर ली है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा कलरफुल है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये पिक्चर आप गैस करें मैंने कैसे ली होगी। <laughs> ये पिक्चर मैंने ली है बाइक चलाते हुए भाई, हाँ बाइक चलाते हुए मैंने ये पिक्चर ली और देख सकते हैं पिक्चर काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मैं बाइक चला रहा था और इसकी जो शटर स्पीड है कैमरे की इतनी क्विक है कि इसने फ़ौरन ही पिक्चर ले ली और पिक्चर ब्लर भी नहीं करी, जो कि आउटस्टैंडिंग है। अब बात करूँ सेल्फी कैमरा की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेल्फी कैमरा का पोर्ट्रेट भाई बहुत ही क्लास है। अब यहाँ पर आठ मेगापिक्सल के हिसाब से जो सेल्फी है बहुत ज़्यादा अच्छी है और डिटेल भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, कलर्स भी अच्छे हैं। आप देख सकते हैं मेरे बियर्ड की डिटेल, इसके अलावा मेरे चेहरे की डिटेल काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब इसी को मैंने जो फ्रंट कैमरा अल्ट्रा वाइडिंग कैमरा उसको उस पर करके देखा है तो आप देख सकते हैं कि अल्ट्रा वाइडिंग कैमरा भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करता है। थोड़ा सा राउंडेड ज़रूर कर देता है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा वाइड कर देता है और अगर आप ग्रुप की पिक्चर ले रहे हैं तो आपके काफ़ी ज़्यादा काम आएगा इसका अल्ट्रा वाइड कैमरा। और अल्ट्रा वाइड कैमरे की जो डिटेल है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब आते हैं लो लाइट पे। तो भाई लो लाइट में आप देख सकते हैं कि ये पिक्चर जो है ये मैंने ली है नॉर्मल लाइटिंग कंडीशन में, मतलब यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कम लाइटिंग थी, लेकिन ये मैंने कोई भी नाइट मोड ऑन नहीं किया। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पिक्चर अभी भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, लेकिन जैसे ही मैं इस पिक्चर का नाइट मोड ऑन करता हूँ तो यहाँ पर जो मैजिक है वो स्टार्ट होता है। आप देख सकते हैं मैजिक यहाँ पर जो कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो गए, डिटेलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो गई। ओवरऑल इसका जो नाइट मोड है भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करता है। One of the best night mode मुझे लगा सीरियसली। आगे जाके मैं और पिक्चर दिखाता हूँ नाइट मोड की, लेकिन ये पिक्चर काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। <clears throat> हम बात करूँगा एक और पिक्चर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हॉर्स की पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, लेकिन अगेन यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा लो लाइट कंडीशन थी, तो ये मैंने विदाउट नाइट मोड के लिए। अब यहाँ पर भी पिक्चर अच्छी आई है, लेकिन जैसे ही इस पर आप नाइट मोड अप्लाई करते हो भाई कमाल हो जाता है। अब करते हैं हम नाइट मोड अप्लाई, आप देख सकते हैं कि कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ओवरऑल यहाँ पर ऐसा लगता है कि आपने डे डे टाइम कंडीशन में पिक्चर ली है, इतनी अच्छी पिक्चर हो जाती है। तो इसका जो नाइट मोड है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से काम करता है। अब बात करूँ अगर एक और पिक्चर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी लो लाइट में ली गई पिक्चर है, मैंने कोई भी नाइट मोड ऑन नहीं किया। यहाँ पर भी देख सकते हैं कि मस्जिद को भी दिख रही है, मस्जिद के ऊपर जो चाँद है वो भी हमें दिख रहा है। ओवरऑल जो पिक्चर है वो अच्छी आई है। थोड़ी जो है ना वो लो लाइट काफ़ी ज़्यादा थी तो डार्क ज़रूर है पिक्चर, लेकिन इसी को हमने जूम किया है फाइव एक्स, यहाँ पर से फाइव एक्स जूम मिलता है तो देख सकते हैं कि फाइव एक्स जूम करने के बाद जो मस्जिद है हमें बिल्कुल ठीक से दिख रही है, काफ़ी ज़्यादा डिटेल है, कलर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। तो यहाँ पर जूम करने के बाद भी जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। अब हम यहीं पर जो है इसको नाइट मोड को ऑन करते हैं। नाइट मोड ऑन करने के बाद भाई मैजिक हो जाता है और मैजिक देख सकते हैं आप कितना आला होता है। भाई कलर्स यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छे आते हैं। आप देख सकते हैं दूर से हमें जो पेड़ है वो भी बिल्कुल सही से नज़र आ रहा है, जो कि अमेजिंग है। और नाइट मोड ऑन होने के बाद जो पिक्चर है वो चार चाँद लग जाते हैं। और इसी को मैंने फिर जूम किया है नाइट मोड के साथ। नाइट मोड के साथ जूम में देख सकते हैं कि आप कितनी ज़्यादा डिटेल आ गई है भाई, और जो कलर्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। आप देख सकते हैं कि आपको मस्जिद का गुंबद, चार मीनार, इसके अलावा जो पेड़ है वो भी सही देंगे, हत्ता कि मस्जिद की दीवार तक हमें बिल्कुल सही से नज़र आ रही है, जो कि अमेजिंग है। अब एक और नाइट मोड की पिक्चर की बात करता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अंधेरा है। यहाँ पर मैंने पिक्चर ली थी और यहाँ पर बिल्कुल ही जो है लो लाइट कंडीशन थी और देख सकते हैं पिक्चर काफ़ी ज़्यादा डार्क है। वो आगे से दूर से हमें बिल्डिंग ज़रूर दिख रही है, लेकिन ओवरऑल जो पिक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा डार्क है। अब यहाँ पर मैंने नाइट मोड ऑन किया है और नाइट मोड ऑन होने के बाद जो पिक्चर है वो कुछ ऐसी हो जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल है। अगेन इसका नाइट मोड काफ़ी ज़्यादा अच्छे से काम करता है भाई। और अगर आपकी नाइट फोटोग्राफी का मूड है तो भाई ये फ़ोन तो आप नहीं मिस कर सकते, क्योंकि जिस प्राइस में ये फ़ोन आ रहा है one of the best camera phone है। आजकल लोग इतने ज़्यादा ज़्यादा पैसे खर्च करके भी इतना अच्छा कैमरा नहीं ले पाते। अब इसी को मैंने जो है वो जूम करके देखा है, जूम करके भी देख सकते हैं कि यहाँ पर आप जो डिटेलिंग है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मस्जिद पर हत्ता कि बैनर पे जो लिखा हुआ है वो तक नज़र आ रहा है, माशाल्लाह लिखा हुआ है बैनर पे। तो भाई हम कहते हैं कि क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही आला कैमरा है और one of the best camera मुझे लगा। आप देख सकते हैं कि ये मेरी जो है वॉच की पिक्चर है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसके भी कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी ली है। ओवरऑल जो पिक्चर है वो अच्छी है। ओवरऑल आप देखते हैं मेरे हाथ की जो डिटेल है, इसके अलावा पीछे जो कीबोर्ड रखा हुआ है और जो लैपटॉप चल रहा है उसकी भी यहाँ पर डिटेल जो है वो सही से नज़र आ रही होंगी। अब बात करूँ एक और पिक्चर की, तो ये नॉर्मल लाइट कंडीशन में ली गई पिक्चर है। आप देख सकते हैं कि जो कलर्स हैं वो अच्छे हैं, डिटेलिंग अच्छी है। ओवरऑल यहाँ पर जो चाय का कप है वो आपको सही से नज़र आ रहा होगा, लेकिन ये जो है विदाउट लो लाइट है। अब मैंने इस पर ही जो है लो लाइट का मोड ऑन किया। लो लाइट जब आप यूज़ करते हैं इसके नाइट साइड वो क्या जो है नाइट साइड के नाम से आप देख सकते हैं नाइट साइड जब आप यूज़ करते हैं तो यहाँ पर जो डिटेलिंग है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छे है, कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे आ गए। ऐसा लग ही नहीं रहा दोनों एक ही कैमरे से ली गई पिक्चर है, क्योंकि नाइट साइड जो है वो जादू कर देता है और भाई जादू बहुत ही खतरनाक होता है, बहुत ही अमेजिंग होता है। अब बात करूँ एक और पिक्चर की, तो भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रोजेस रोजेस की पिक्चर है, बिल्कुल नेचुरल पिक्चर लेता है। सबसे अच्छी बात ये नेचुरल पिक्चर लेता है, कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग भी अच्छी है। अब ये नॉर्मल लाइट कंडीशन में ली गई थी तो यहाँ पर नाइट साइड की ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पर जो पिक्चर है वो ऐसे ही काफ़ी ज़्यादा अच्छी आई है। अब बात करूँ इसकी लो लाइट सेल्फी की, तो भाई सेल्फी भी लो लाइट में काफ़ी ज़्यादा अच्छी ले लेता है। टू बी ऑनेस्ट मुझे यकीन ही नहीं हो रहा है ये आठ मेगा पिक्सल का कैमरा है, क्योंकि हमने जो आठ मेगा पिक्सल के कैमरे यूज़ किए हैं तो बहुत ही ज़्यादा बुरे होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो कैमरा है भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, कलर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, डिटेलिंग भी काफ़ी अच्छे हैं, हद तक कि मेरे जो फेस के जो कलर हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। अब इसी पिक्चर को मैंने अल्ट्रा वाइडिंग कैमरा में लिया, आप देख सकते हैं अल्ट्रा वाइडिंग कैमरा से काफ़ी ज़्यादा जो है वाइड हो जाती है पिक्चर, और यहाँ पर जो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल फीचर है, अगर आप ग्रुप पिक्चर लेनी है तो लो लाइट में भी आप काफ़ी ज़्यादा अच्छी ग्रुप ग्रुप पिक्चर ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी कंप्लीट पिक्चर्स। अब चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। सो दोस्तों ये था Camera Review. अब टू बी ऑनेस्ट भाई मैं शॉक्ड हूँ, मतलब 2022 में इतना पुराना फ़ोन और इतने कम दामों में मिल रहा है और इतना कमाल कैमरा, मतलब सीरियसली यार लो लाइट में तो भाई जान ले लेता है यार ये फ़ोन। और ये फ़ोन तो आपको आपको पता है कि आप जो है इसमें सिम वगैरह भी चला सकते हो, तो भाई सिम भी चल रही है इस फ़ोन में। और उसके अलावा कैमरा तो बहुत ही ज़्यादा आउट क्लास है यार, वीडियोस बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। हाँ स्लो मोशन का आप ये कह सकते हो कि जो स्लो मोशन है इसी प्राइस में अगर कोई एक्सपीरिया एक्स जेड थ्री या एक्सपीरिया वन अगर वगैरह लेते हो तो स्लो मोशन वहाँ पर आपको थोड़ा बेहतर मिल जाएगा। लेकिन इसके अलावा भाई पिक्चर्स, ओ हो बोके मोड तो भाई बहुत ही कमाल है। यहाँ पर जो बोके इफेक्ट मिलता है आपको पोर्ट्रेट इस फ़ोन के बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। और नाइट मोड ऑन ऑन होने के बाद तो ये मैजिक करता है मैजिक, और बहुत ही ज़्यादा आउट क्लास कैमरा बहुत ही कम प्राइस में आपको मिल रहा है। अब यहाँ पर दो बातें ऐसी हैं जो कि इस फ़ोन की बहुत ज़्यादा कमाल लगी मुझे, ख़ास तौर पे इसके कैमरा में। एक इसकी शटर स्पीड। अब यहाँ पर जो शटर स्पीड है वो अमेजिंगली काफ़ी ज़्यादा क्विक है यार, मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो शटर स्पीड है वो कैमरा बिल्कुल भी ये लैग नहीं करता और बहुत ही कमाल की शटर स्पीड आपको मिलती है, जो कि one of the best shutter speed लगी मुझे। वरना जितने भी रिफर्बिश फ़ोन होते हैं, जितने भी फ़ोन आते हैं बाहर से यूज़ हुए हुए, उनकी जो शटर स्पीड होती है वो थोड़ी स्लो होती है। I don't know पीछे इसके पीछे रीज़न क्या है, लेकिन मैंने शार्प के काफ़ी ज़्यादा फ़ोन यूज़ किए हैं, एक्सपीरिया के फ़ोन यूज़ किए हैं, उनमें शटर स्पीड मुझे स्लाइटली स्लो लगती है, जो कि आपको पिक्चर लेने के बाद वेट करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर जो शटर स्पीड है काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है यार। और इसके अलावा जो मुझे अच्छी बात लगी वो है इस जो कैमरे के कलर्स हैं, जो ये कलर्स प्रोवाइड करता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे कलर्स हैं यार, बहुत ही ए वन और पोर्ट्रेट तो पूछो ही मत यार, क्लास के पोर्ट्रेट हैं। मतलब इस फ़ोन में कैमरा के रिगार्डिंग कोई भी एक ऐसी बात नहीं है जो मैं कहूँ यार अब इस फ़ोन को इस वजह से कैमरे की वजह से ना लो। भाई कैमरा का बीस्ट ये फ़ोन है और one of the best camera. ऊपर से जो वीडियो में ये एक्सपोजर मेंटेन करता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा एक्सपोजर मेंटेन करता है। यहाँ पर एक एक्सपोजर मेंटेन करने का ऑप्शन भी आपको मिलता है, जो कि आप ऑन करते हो तो ये ऑटोमेटिकली आपको जो एक्सपोजर है वो सेट करता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बैलेंस करता है। तो भाई one of the best camera है। अगर आप कैमरे के रिगार्डिंग इस फ़ोन को लेना चाह रहे हो तो मेरे तरफ से भाई हंड्रेड टाइम यस है, आप इस फ़ोन को आंख बंद करके कैमरे के रिगार्डिंग ले सकते हो। अगर आपको बिल्कुल फ्रेश किट मिलती है या रिफर्बिश वगैरह आप देख लेना। खैर ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.